आज की इस वीडियो में आपको एलआरसी से रिलेटेड यहाँ पर ऑफिशियल अपडेट देने वाला हूँ। अभी इससे पीछे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इसका जो एलआरसी से रिलेटेड जो काउंसलिंग होनी थी सात जनवरी को, उसका पोस्टपोन करके अभी आपको नया डेट आपको 22 जनवरी को दिया गया। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका भी काउंसलिंग सात जनवरी को था, वो लोग अपना अभी आप बाईस तारीख को आप लोग जाइएगा काउंसलिंग कराने के लिए। तो इस पीडीएफ इसका जो पीडीएफ है मैं यहाँ पर टेलीग्राम में आपको प्रोवाइड कर दिया था। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो अभी तक टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं किए, यहाँ से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा। ये अपडेट था जिसमें कि सात जनवरी का जिनका भी काउंसलिंग है वो बाईस जनवरी को रहने वाली। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो भी कैंडिडेट काउंसलिंग करा रहे हैं तो उनमें से बहुत सारे कैंडिडेट के साथ पेंडिंग का इशू आ रहा है, जिसमें कि पेंडिंग में आपको ए आई सी टी या एस बी टी से रिलेटेड यहाँ पर आपको प्रॉब्लम्स आ रही है कि एस बी टी से रजिस्टर्ड होना चाहिए या ए आई सी टी से अप्रूवल होना चाहिए, उनका वहाँ पर आपको प्रूफ देना होगा। तो ये क्या है इसके बारे में आपको इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ और इनसे रिलेटेड जिनको भी पेंडिंग्स का नोटिस है, इशू है, तो मैं आपको भी दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा जिनसे कि सभी कुछ आपको पता लगेगी। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आने वाले जो भी अपडेट आएंगे इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेंगी। और इसमें जो है अगर आपका काउंसलिंग हो गया है या आने वाले दिनों में काउंसलिंग होना है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी रह जाता है तो नीचे कमेंट करके आप जरूर से पूछ सकते हैं, ताकि आने वाले जो भी वैकेंसी होंगी या वीडियोज होंगी मैं आपका जरूर से कमेंट या क्वेरी क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँ। देखिए अभी जो है बहुत सारे कैंडिडेट जिनका भी काउंसलिंग्स हुआ है तो उनमें एक जो भी कैंडिडेट काउंसलिंग उनको एक रिसिप्ट दिया जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अभी पेंडिंग लिखा गया है और diploma is not registered with S B T ऐसा करके उनके द्वारा लिख करके दिया गया। फर्दर यहाँ पर लिखा गया कि I further undertake to submit the above required documents latest by दस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक। इनको बोला गया है कि आप जो भी इनसे रिलेटेड कंसर्न डॉक्यूमेंट्स हैं आप लेटेस्ट दस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक सबमिट कीजिए at B C C board office, जहां पर ये काउंसलिंग हो रहा है, I S association building near Patna airport, Patna चौदह। Failing which I shall forfeit my claim against the aforesaid post and shall be fully responsible for the same. तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि आप जिसका भी ऐसा आ रहा है कि आपका काउंसलिंग कराने के बाद आपको इस तरह का पेंडिंग बताया जाएगा और diploma is not registered with S B T होगा, तो उस केस में आपको जो भी यहाँ पर डेट दिया गया होगा इस डेट तक आपको अगर कोई डॉक्यूमेंट्स आप मिस कर जाते हैं तो उस केस में भी आपको इस तरह का कोई दिया जाएगा कि इस डेट तक आपको ये डॉक्यूमेंट्स सबमिट करना है। अगर आपका डिप्लोमा जो है एस बी टी से रजिस्टर्ड नहीं है उस केस में भी आपको बोला जाएगा कि आप अपना जो इनसे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं आप दस एक दो हज़ार चौबीस तक या आप जिस डेट को काउंसलिंग कराएंगे उस डेट में आपके ऊपर जो भी डेट यहाँ पर दिया होगा उस डेट तक आपको लेटेस्ट बी सी सी बोर्ड पहुँच करके आपको जमा करने होंगे जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर बोला गया है। तो ये चीज़ आपको काउंसलिंग कराने के बाद पता चलेगा कि आपका काउंसलिंग में, लेकिन उनसे पहले आप लोग जो भी अपना डॉक्यूमेंट्स है सभी कुछ साथ में लेकर के जाइए ताकि इस तरह का पेंडिंग इशू आपको ना फेस करना पड़े। अब बात करते हैं कि ये इशू क्यों दिया जा रहा है। तो diploma is not registered with S B T.
तो अगर आपका जो कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, ए से अप्रूव्ड है तो अच्छी बात है। यहाँ पर एसबीटी का क्या इशू है ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, इसका जो एडवर्टाइजमेंट रिलीज हुआ था, जो इसका प्रोस्पेक्टस था, जो बीसीसी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया था, ये जो एडवर्टाइजमेंट था इसमें सभी कुछ यहाँ पर साफ साफ करके मांगा गया था कि क्या इसमें essential qualification, minimum qualification and eligibility criteria यहाँ पर क्या रहना चाहिए, क्या होना चाहिए, तो ये यहाँ पर दिया गया था। तो इसी के आधार पर अभी जो मांगा जा रहा है ये आपको इसी के आधार पर मांगा जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये विशेष सर्वेक्षण अमीन का जो पोस्ट है, इसके सामने में एसेंशियल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर साफ साफ करके लिखा गया है कि एआईसीटी से मान्यता प्राप्त तथा संबंधित राज्यों के एसबीटी से पंजीकृत संस्थानों से तीन वर्षीय सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए। तो ये एआईसीटी जो होता है इंडिया लेवल पर होता है, जो कि सभी कॉलेज या जो भी होते हैं यूनिवर्सिटी इनको अप्रूवल मिलता है। लेकिन एसबीटी जो होता है वो जो भी अलग अलग स्टेट है, एआईसीटी का ही एक समझिए, एआईसीटी हो गया आपका सेंट्रल लेवल का और एसबीटी हो गया आपका स्टेट लेवल का। तो जो भी स्टेट होते हैं सभी का अपना अपना टेक्निकल बोर्ड होता है, अलग अलग नाम से होता है। वो भी मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ कि अलग अलग जो यहाँ पर स्टेट है उनका टेक्निकल बोर्ड कहाँ पर है और कौन कौन से उनका वेबसाइट क्या है, उनमें कौन कौन से लिस्ट जो है, तो सभी कुछ आगे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर एआईसीटी से संबंधित जो भी मान्यता प्राप्त संस्थान है और आपका स्टेट जो भी है उस स्टेट में जो भी टेक्निकल बोर्ड है उनसे होना चाहिए। जैसे कि अगर आप मान के चलिए बिहार से बिलोंग करते हैं और बिहार से ही पढ़ाई किए हैं, बिहार के किसी गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज से अगर आप पढ़ाई किए होंगे या डिप्लोमा किए होंगे तो वो हो सकता है एआईसीटी से अप्रूव्ड ना भी हो, हो सकता है एसबीटी से अप्रूव्ड ना हो अगर जो प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट होंगे वो। लेकिन अगर कोई गवर्नमेंट कॉलेज है या गवर्नमेंट पॉलीटेक्निक कॉलेज है तो एआईसीटी से भी मान्यता प्राप्त है और एसबीटी से भी मान्यता प्राप्त है। बहुत सारे ऐसे प्राइवेट पॉलीटेक्निक कॉलेज भी है जो एआईसीटी से भी मान्यता प्राप्त है और state board of technical education Patna इससे भी मान्यता प्राप्त है। जैसे कि ये देख सकते हैं, ये आपको एसबीटी बिहार का ऑफिशियल वेबसाइट है, state board of technical education Bihar Patna. तो जो एआईसीटी से अप्रूव्ड है वो आपको स्टेट जो भी होता है अलग अलग स्टेट उनसे रिलेटेड यहाँ पर आपको दिया जाएगा। जैसे कि ये एफिलेटेड इंस्टीट्यूट, तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे तो एसबीटी बिहार के अंदर में जितने भी सारे यहाँ पर कॉलेज हैं वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। तो ये आपको सीरियल नंबर देख सकते हैं, नेम ऑफ the institute में गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस, तो ये आपको गवर्नमेंट कॉलेज है, जितने भी गवर्नमेंट पॉलीटेक्निक होंगे सभी आपको यहाँ पर दिखेगा। और इनमें भी अगर आपको प्राइवेट कॉलेज जैसे कि 46 ऐसे कॉलेज है जो बिहार गवर्नमेंट का है, जो बिहार सरकार के तरफ से आपको यहाँ पर दिया गया। और अगर कोई प्राइवेट कॉलेज है तो यहाँ पर उसका भी लिस्ट है। प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में आप देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप ये सभी कॉलेज से भी किए होंगे तो भी आप एलिजिबल हैं। इसमें आपका जो भी डिग्री होगा आपका स्टेट बोर्ड से भी वैलिड है और आपका एआईसीटी से भी अप्रूव्ड होगा। तो इसमें देख सकते हैं टोटल 33 ऐसे कॉलेज हैं जो प्राइवेट हैं और बिहार में पॉलीटेक्निक कॉलेज या इंस्टीट्यूट चला रहे हैं, डिप्लोमा कोर्स करवा रहे हैं, तो वो यहाँ पे रजिस्टर्ड है, तो ये एफिलिएटेड है, तो इनसे आपका जो डिग्री होगा वो वैलिड होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन इनके अलावे अगर आप बिहार में किसी दूसरे इंस्टीट्यूट या कहीं से किए होंगे तो उस केस में आपका एस से एफिलिएशन नहीं होगा तो उस केस में आपको भी एस जो वहाँ पर अप्रूवल मांगेगा। तो अगर आप लोग बिहार से बिलोंग करते हैं और ये सभी कॉलेज इंस्टीट्यूट से अगर आप किए होंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसी तरीके से आपको और भी जितने भी सारे स्टेट हैं, सभी स्टेट का इसी तरीके से एफिलिएटेड होगा कॉलेज, उनमें जो भी कॉलेज लिस्ट होंगे उनसे अगर आपका डिग्री होगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन उनके अलावा अगर कहीं दूसरे जगह से डिग्री होगा तो आपको अप्रूवल मांगेगा कि आपका अप्रूव है कि नहीं। अब मान के चलिए आप अगर बिहार के अलावा किसी दूसरे स्टेट से अगर आप डिप्लोमा किए होंगे तो उस केस में आपको कैसे पता कि उनका जो state board of technical education है क्या है, तो गूगल में आप लोग सर्च कीजिएगा A I C T S B T। जैसे आप सर्च करोगे तो आपको ऊपर में ही ये वेबसाइट आपको देखने के लिए मिलेगा। ये ए आई सी टी का ऑफिशियल वेबसाइट है और इसके अंदर में ही रजिस्टर्ड होते हैं जो भी स्टेट बोर्ड के state board of technical education अलग अलग बोर्ड होते हैं अलग अलग स्टेट के, वो इसी के अंदर में एफिलिएटेड होते हैं, रजिस्टर्ड होते हैं। इसके वेबसाइट पर आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये ए आई सी टी का ही स्टेट लेवल का एक पार्ट होता है, जो ए आई सी टी सेंट्रल लेवल का है, उसी तरीके से स्टेट लेवल का एक पार्ट होता है। तो इसमें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा जो भी सारे यहाँ पर स्टेट हैं उनका डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन का यहाँ पर आपको वेबसाइट दिखेगा या बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन का यहाँ पर वेबसाइट दिखेगा। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप लोग जैसे ये बिहार का हो गया तो बिहार के सामने में यहाँ पर देख सकते हैं ये एस बी टी का यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है। तो इसी तरीके से सभी स्टेट का, अगर मान के चलिए आप किसी दूसरे स्टेट से किए होंगे डिप्लोमा, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा, तो यहाँ पर सभी के सभी स्टेट का यहाँ पर उनका वेबसाइट दिया गया है। तो आप यहाँ पर उसको देख सकते हैं, उनमें अपना लिस्ट ढूंढ सकते हैं कि आपका जो कॉलेज है उनमें रजिस्टर्ड है कि नहीं। तो मान के चलिए अगर आप किसी दूसरे स्टेट से किए होंगे डिप्लोमा तो यहाँ पर आप सर्च कीजिए, जैसे कि अगर उत्तर प्रदेश का है तो उत्तर प्रदेश के सामने में ये इसका वेबसाइट दिया गया है, तो इस वेबसाइट पर आप जाइए और वहाँ पर आपको जो भी एफिलिएटेड लिस्ट होगा कॉलेज का उसमें चेक कीजिए आपका कॉलेज उसमें है कि नहीं। अगर आपको वहाँ पर दिखता है आपका कॉलेज है तो उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसका प्रिंट आउट निकाल करके ए आई सी टी का जो मैंने आपको बता ही दिया ए आई सी टी का कैसे निकालना है, तो उसके लिए वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो आप उसको देख लीजिएगा या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा तो आप उसको देख लीजिए। और अगर आप लोग किसी दूसरे स्टेट से किए होंगे तो उस स्टेट का जो भी टेक्निकल बोर्ड है उसके वेबसाइट पर जाइए और वहाँ पर आपको जो भी इंस्टीट्यूट का आपको लिस्ट दिखेगा या एफिलिएशन आपको कॉलेज का लिस्ट दिखेगा, उसमें आप अपना इंस्टीट्यूट का आप सर्च कीजिए कि आपके इंस्टीट्यूट का नाम उसमें है कि नहीं, या इसमें जो भी इंस्टीट्यूट का नाम आपको दिखेगा ये सभी अप्रूव्ड है, ये सभी कॉलेज आपको यहाँ वैलिड है, इनसे अगर आप किए होंगे तो आप यहाँ पर एलिजिबल, जैसे कि यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं या सभी इंस्टीट्यूट का नाम आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो अगर मान के चलिए कोई ऐसे ब्रांच है जैसे स्पेसिफिक या अगर सिविल ब्रांच से रिलेटेड है तो यहाँ पर बहुत सारी पढ़ाई होती है कोर्स की, तो अगर आपको यहाँ पर सिविल का ओनली देखना है तो आप उसमें सिविल का यहाँ पर चूज़ कीजिएगा और उसके बाद सर्च कीजिएगा तो जो भी इंस्टीट्यूट में सिविल की पढ़ाई होती है वही इंस्टीट्यूट आपको दिखेगा। तो अगर आप ये सभी इंस्टीट्यूट से किए होंगे तो आप वैलिड होंगे, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके आगे में डिटेल्स आपको दिखेगा, उसका डिटेल्स आप लोग प्रिंट करके आप लोग लेकर के जाइएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। यही आपको मांगा जा रहा है। अगर आप लोग किसी दूसरे स्टेट से किए होंगे तो सेम प्रोसेस है, जैसे कि मैंने आपको बताया, आप जो A I C T S B T Google में सर्च कीजिए इसके बाद जो भी स्टेट से आप किए होंगे डिप्लोमा, उस स्टेट का यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है। इस वेबसाइट पर आइए, उस लिस्ट में आप अपने कॉलेज का नाम ढूंढिए। अगर आपको नाम वहाँ पर दिखता है तो आप उसको स्क्रीनशॉट लीजिए, उसका प्रिंट निकाल करके यही आपको लेकर के जाना है। तो ये हो गया एसबीटी अप्रूवल। और एआईसीटी का अप्रूवल कैसे आपको ढूंढना है तो वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दिया हूँ, उस पर आप अपना कॉलेज का, इंस्टीट्यूट का एआईसीटी अप्रूवल लेकर के जा सकते हैं। तो यही दोनों चीज़ मांगा गया है जो कि ऑलरेडी एडवर्टाइजमेंट में लिखा गया, कोई अलग चीज़ अभी नहीं मांगा जा रहा है। और ये चीज़ आपको पहले ही एडवर्टाइजमेंट में साफ साफ करके क्लियर कर दिया गया था कि ये चीज़ आपको ज़रूरी होंगी। जो बिहार से, बिहार के एसबीटी से अफिलिएटेड कॉलेज से किए हैं तो उनको दिक्कत नहीं होता। उनको अगर आप, आप, आप अपने सेफ्टी के लिए अगर आप निकाल करके लेकर के जाना चाहते हैं तो आप अपना कॉलेज का स्क्रीनशॉट लेकर के जा सकते हैं। लेकिन जो भी एसबीटी बिहार से किए हैं उनका सर्टिफिकेट में ही मेंशन होता है state board of technical education Bihar, तो आपको दिक्कत नहीं होगी, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप चाहे तो आप निकाल करके लेकर के जा सकते हैं, नहीं तो आप छोड़ सकते हैं, आप अपना वहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जो भी अदर स्टेट से किए हैं या दूसरे टेक्निकल बोर्ड से किए हैं तो उन लोगों को ये चीज़ ज़रूर से लेकर के जाना है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह जाती है तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर से आपका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा, या तो नेक्स्ट वीडियो में आपका जो भी डाउट क्वेरी क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सअप नंबर मिलेगा, वहाँ पर मैसेज कर दीजिएगा। अगर आपको ग्रुप में ऐड होने के लिए है या आपको लिंक नहीं मिल रहा है तो वहाँ पर एक मैसेज कर दीजिएगा, वहाँ पर जल्द से जल्द आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। और नीचे कमेंट सेक्शन में आपका काउंसलिंग हो गया या आपका पेंडिंग बता रहा है या आपका काउंसलिंग होने वाला है या सात तारीख को था आगे होने वाला है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में अपना ज़रूर बताइएगा कि आपका काउंसलिंग हो गया या होने वाला है या आपका कुछ प्रॉब्लम्स है या आपके आप पर काउंसलिंग हो गया आपका, तो आप अपना जो भी एक्सपीरियंस हो आप हमसे शेयर कर सकते हैं। शेयर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर मिलेगा, उस पर आप अपना जो भी एक्सपीरियंस हो काउंसलिंग का आप हमें शेयर कीजिएगा, या जो भी इनसे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हो जिनमें कुछ प्रॉब्लम्स हुई हो तो आप कोई अगर आपके पास नोटिस होगा या पेंडिंग और वाला तो आप हमें सेंड कर सकते हैं व्हाट्सअप पे, जिनसे कि आने वाले जो भी काउंसलिंग आने वाले दिनों में जो भी काउंसलिंग होनी है तो उनमें जो भी कैंडिडेट के डाउट्स होंगे वो मैं आप क्लियर कर सकूँगा। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू. वीडियो को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।